Good morning students, I hope all of you are fine. Students, previous video में हमने एक्सरसाइज 10.1 के फोर सम्स कंप्लीट कर लिए थे। बहुत इजी सम्स थे वो हमारे। आई होप आपने उनको कंप्लीट कर लिया होगा नोटबुक में और आप साथ साथ रिवीजन भी कर रहे होंगे। सो स्टूडेंट्स, आज हम अपने सम नंबर फाइव से स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग सम्स हैं। आप सभी ने फुल कंसंट्रेशन के साथ हर एक सम को समझना है students. Okay, so let's start. Sum number five, complete the following table with equivalent ratios. देखिए स्टूडेंट्स, जो ये टेबल आपको गिवन है, ये इसमें कुछ रेशियोज गिवन है, वो इक्विवेलेंट रेशियोज गिवन है। रेशियोज थे ये, बट फ्रैक्शन की फॉर्म में इनको चेंज किया गया है। ओके, तो आपने ये टेबल कंप्लीट करनी है स्टूडेंट्स। ये सारे रेशियोज आपको कैसे गिवन है, इक्विवेलेंट रेशियोज गिवन है। अब इक्विवेलेंट रेशियो जो इक्वल होते हैं एक तरीके से, तो स्टूडेंट्स आपने इस सम में क्या करना है, आपने इस सम में फोर पार्ट्स लेकर चलने हैं। नाइन बाई सिक्स को फर्स्ट वाले रेशो के साथ, फिर सेकंड वाले के साथ, फिर थर्ड वाले के साथ, फिर फोर्थ वाले के साथ, और आपको इस सम को चार पार्ट्स में करना पड़ेगा, फिर ये सम आपका कंप्लीट हो जाएगा। स्टूडेंट्स, बहुत इंटरेस्टिंग मेथड है, आपने ध्यान से समझना है। देखिए, इसको मैं ए पार्ट मानकर चल रही हूँ, इसको बी, इसको सी, इसको डी। अब मैं नाइन बाई सिक्स के साथ ये वाला रेशो यानी कि इस वाले फ्रैक्शन को लेकर चल रही हूँ ए पार्ट में। मुझे बॉक्स की जगह पर कोई नंबर फिल करना है स्टूडेंट्स। देखिए कैसे होगा ये। Nine by six is equal to fifteen divided by unknown number. ये कोई अननोन नंबर है स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपने कोई नंबर फिल करना है। हम यहाँ पर एक्स मानकर चल रहे हैं इस नंबर को। फिर देखिए किस तरीके से प्रोसीजर होगा, किस तरीके से हमारा ये नंबर आ जाएगा, ये अननोन नंबर आ जाएगा, फिर हम ये बॉक्स में फिल कर देंगे उसको। ओके, देखिए स्टूडेंट्स, लेट अननोन नंबर, जो अननोन नंबर है स्टूडेंट्स हम उसको एक्स लेकर चल रहे हैं। सो, क्या होगा, nine by six is equal to, क्योंकि फ्रैक्शंस इक्विवेलेंट है स्टूडेंट्स इसलिए मैं दोनों को इक्वलिटी के सिंबल से शो कर रही हूँ, इक्वल लेकर चल रही हूँ, फिफ्टीन डिवाइडेड बाई एक्स। अब अगेन हम क्रॉस मल्टीप्लाई वाला मेथड यूज़ कर रहे हैं। बहुत इंटरेस्टिंग मेथड होता है क्रॉस मल्टीप्लाई वाला और इजी भी होता है। देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन को एक्स से मल्टीप्लाई और फिफ्टीन को सिक्स से। फिर हमें वैल्यू किसकी चाहिए स्टूडेंट्स, एक्स की वैल्यू चाहिए। अब ऐसे सम्स बहुत सारे कर चुके हैं हम प्रीवियस वीडियोस में। अगर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इस नाइन को हमें अपोजिट साइड पर लेकर जाना पड़ेगा। अगर ये नाइन अपोजिट साइड पर जाएगा स्टूडेंट्स, राइट साइड पर इसको ट्रांसपोज करवाएंगे हम, तो ये डिवीज़न में चला जाएगा। X is equal to six multiply by fifteen divided by nine.
अब क्या करनी है हमें, कैंसिलेशन करनी है। देखिए नाइन और फिफ्टीन लेकर चल रहे हैं हम, आप एक नंबर नीचे से लोगे दूसरा ऊपर से, फिर कैंसिलेशन करोगे। आप नाइन के साथ सिक्स को भी लेकर चल सकते हो क्योंकि सिक्स और नाइन भी दोनों थ्री पर डिवाइड हो जाएंगे, फिफ्टीन और नाइन भी थ्री पर डिवाइड हो जाएंगे। कोई भी ले लीजिए, आपकी चॉइस है, बट इतना ध्यान रखना एक नंबर डिनोमिनेटर में से दूसरा न्यूमरेटर में से, तब आपने कैंसिलेशन करनी है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब आप क्या करेंगे, फाइव और थ्री तो कैंसिल होंगे नहीं, थ्री को सिक्स के साथ लेंगे, थ्री वन जा थ्री टू ज़ा थ्री से ये दोनों डिवाइड हो चुके हैं। अब देखिए नीचे सिर्फ वन बचा है स्टूडेंट्स, ऊपर बचा है टू और फाइव। तो टू और फाइव जब आएंगे स्टूडेंट्स तो ये दोनों मल्टीप्लिकेशन में टू फाइव ज़ा कितना आ जाएगा, टेन। इट मीन्स एक्स की वैल्यू कितनी आ गई स्टूडेंट्स आपकी, टेन आ गई। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, टेन आ गई। इट मीन्स आपके फ्रैक्शंस कैसे आप लिखेंगे, आपके रेशियोज कैसे आप लिखेंगे, nine by six is equal to fifteen divided by ten. और ये अननोन नंबर क्या आ गया हमारे पास, टेन। तो ये ए पार्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है स्टूडेंट्स। बिल्कुल इसी तरीके से आपने बी पार्ट भी करना है। अब की बार नाइन बाई सिक्स को twenty seven by blank box लेकर चलेंगे हम। देखिए nine by six is equal to twenty seven divided by unknown number. Let unknown number is equal to x. Nine by six किसके इक्वल, ट्वेंटी सेवन बाई एक्स, क्योंकि ये फ्रैक्शंस ये रेशियोज हमें इक्विवेलेंट गिवन है इसलिए हम इक्वल लेकर चल रहे हैं इनको। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो nine multiply by x is equal to six multiply by twenty seven. Cross multiply आपने ध्यान से करनी है स्टूडेंट्स। फर्स्ट वाले फ्रैक्शन का न्यूमरेटर सेकंड वाले के डेनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा, फिर फर्स्ट वाले का डेनोमिनेटर सेकंड वाले के न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा, दोनों इक्वल आ जाएंगे। अब देखिए आपको वैल्यू तो एक्स की चाहिए, अननोन नंबर की वैल्यू चाहिए, तो इस नाइन को आपको दूसरी साइड पर लेके जाना पड़ेगा। दूसरी साइड पर जाएगा तो ये डिवीज़न में हो जाएगा, six multiply by twenty seven divided by nine. Okay students, अब आपने क्या करना है, कैंसिलेशन करनी है। ज़रूरी नहीं है स्टूडेंट्स आप इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करो फिर कैंसिलेशन करो, ऐसे भी कैंसिलेशन हो जाती है हमारी। एक नंबर नीचे से लो दूसरा ऊपर से। और वैसे भी मैंने बहुत बार बोला है आपको, कैंसिलेशन आपको बहुत अच्छे से आ जानी चाहिए क्योंकि ये आगे बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, हायर क्लासेस में भी और इस क्लास में भी यूज होगी। और कैंसिलेशन के लिए आपको मैंने बोला भी है कि टेबल्स आपको आने चाहिए, डिविजिबिलिटी टेस्ट आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, अब देखिए अगर मैं ट्वेंटी सेवन और नाइन को लेती हूँ तो ये नाइन से डिवाइड हो रही हैं, नाइन वन जा नाइन थ्री जा। अब ऊपर क्या क्या बचा हुआ है, थ्री, थ्री और सिक्स, सिक्स थ्री सिक्स का कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, एटीन हो जाएगा। नीचे तो वन है, वन हम राइट नहीं करेंगे। इट मीन्स एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एटीन आ गई, यानी कि हमारा अननोन नंबर क्या आ गया, एटीन आ गया स्टूडेंट्स। यानी कि so nine by six is equal to twenty seven divided by eighteen and this is your answer. Okay students, ये अननोन की वैल्यू कितनी आई है यहाँ पर, एटीन आई है स्टूडेंट्स। बॉक्स की जगह पर क्या आ गया, एटीन आ गया। सिमिलर वे में हमने सी और डी पार्ट भी अपना कंप्लीट कर लेना है। Let us do. अब की बार नाइन बाई सिक्स को हम box divided by twenty eight जो टेबल में गिवन है ना वो हम लेकर चलेंगे यहाँ पर। अब की बार भी अननोन को एक्स लेकर चल रहे हैं हम, आप और कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं स्टूडेंट्स, वाई भी ले सकते हैं आप। ओके स्टूडेंट्स, आपकी चॉइस है। Let unknown number is equal to x, then nine by six is equal to x divided by twenty eight. Again क्या करेंगे यहाँ पर, क्रॉस मल्टीप्लाई। क्रॉस मल्टीप्लाई अगर आप करेंगे स्टूडेंट्स, नाइन को ट्वेंटी एट से मल्टीप्लाई करेंगे और सिक्स को एक्स से, सिक्स मल्टीप्लाई बाई एक्स। अब वैल्यू किसकी चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए ना, तो एक्स तो इसी साइड रखो आप, इस सिक्स को दूसरी साइड भेज दो। ये जब ये सिक्स दूसरी साइड पर जाएगा तो ये डिवीज़न में हो जाएगा students, is equal to x. X की वैल्यू अब कैंसिल करेंगे हम इसको, सिक्स और नाइन को ले लेते हैं पहले, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब टू और ट्वेंटी एट को ले लेते हैं हम, एक नंबर नीचे से एक नंबर ऊपर से। जब तक कंप्लीशन नहीं हो जाता, कैंसिलेशन कंप्लीट नहीं हो जाता, तब तक हम कैंसिल करते रहेंगे। टू वन जा, टू फोर्टीन जा। अब देखिए स्टूडेंट्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, थ्री फोर्टीन जा forty two. Forty two is equal to x लिखो या x is equal to forty two लिखो। Okay students, it means unknown क्या आ गया यहाँ पर, फोर्टी टू आ गया। सो आप नेक्स्ट लाइन में लिखना स्टूडेंट्स ये, so nine by six is equal to forty two divided by twenty eight. Okay students, अब आपको कोई भी दो फ्रैक्शंस गिवन हो, कोई भी दो रेशियोज गिवन हो स्टूडेंट्स, ऐसे ही प्रोसीड करना है आपने। बेशक आपकी स्टेटमेंट चेंज हो जाए, मेथड आपका यही रहेगा और सबसे इजी मेथड यही है आपका। ओके, कोई भी कितना भी बड़ा नंबर हो, कितना भी छोटा नंबर हो। नाउ डी पार्ट मैंने पहले ही किया हुआ है, सेम है बिल्कुल। अननोन को एक्स लेकर चलेंगे, बिल्कुल सी पार्ट के जैसा है ये। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी फोर आ जाएगी students. So nine by six is equal to fifty four divided by thirty six. Okay students, now let's do sum number six. ये वर्ड प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स, आपने ध्यान से समझना है स्टेटमेंट को, उसके बाद सोल्यूशन करना है। Okay, there are seventy buses and two thousand one hundred students in a school. एक स्कूल है स्टूडेंट्स, उसमें सेवेंटी तो बसेस हैं ओके, और स्टूडेंट्स कितने हैं टोटल? 2100। अब क्या पूछा गया? Find the ratio of the buses to the number of students. Buses का रेशो पूछा है किसके साथ? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के साथ। इट मीन्स बसेस पहले नंबर पे रहेगी और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स सेकंड पे रहेगा। स्टूडेंट्स देखिए वर्ड प्रॉब्लम है, वर्डिंग्स लिखनी पड़ेगी हमें यहाँ पर। सोल्यूशन में सबसे पहले क्या लिखेंगे? जो गिवन है। गिवन क्या है? नंबर ऑफ बसेस, बसेस कितनी हैं? 70। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं? Number of students is equal to 2100। अब बताना क्या है आपने? रेशो बताना है बसेस का नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के साथ। So ratio of buses to the number of students, सारी की सारी वर्डिंग्स मैंने स्टेटमेंट में से ही लिखी हैं students. Okay, is equal to, देखिए बसेस आएगा फर्स्ट नंबर पे, it mean 70 is to 2100। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो आपको पता है रेशो है तो ये फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लेंगे हम, 70 डिवाइडेड बाई 2100। अब कैंसिलेशन होगी स्टूडेंट्स, 0 से 0 जाएगा, 7 से डिवाइड कर लेते हैं, 7 वन जा 30। इट मीन्स ये क्या आ गया आपके पास? 1 डिवाइडेड बाई 30। आपने तो रेशो बताना है ना बच्चों, तो आप इसको रेशो की फॉर्म में लिखेंगे। अभी ये फ्रैक्शन की फॉर्म में है, वन इज़ टू थर्टी। आप इसको थर्टी इज़ टू वन बिल्कुल भी नहीं लिख सकते, वो आपका रॉन्ग हो जाएगा स्टूडेंट्स। ओके, तो बहुत ईजी सम्स था, सम था। अगर स्टेटमेंट भी चेंज हो जाती है तो भी आपको आना चाहिए। Okay students, now next sum is sum number 7। A 30 centimeter long line segment is to be divided into two parts in the ratio of two is to three. एक लाइन सेगमेंट है स्टूडेंट्स, एक लाइन सेगमेंट है जिसकी पूरी लेंथ कितनी है? 30 सेंटीमीटर। ओके, ये आपको गिवन है। अब इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, किस रेशो में? टू इज टू थ्री के रेशो में। Find the length of each part, हर एक पार्ट की आपने लेंथ बतानी है, लंबाई बतानी है। दो टुकड़े किए गए हैं, आपने हर एक टुकड़े की लेंथ बतानी है। ओके स्टूडेंट्स, देखिए बहुत इंटरेस्टिंग सम है, आप इसको ध्यान से समझना और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। वर्ड प्रॉब्लम है तो वर्डिंग्स लिखनी पड़ेगी हमें। पहले पहले गिवन देखिए क्या है। लेंथ पता है हमें कितनी है? 30 सेंटीमीटर। किसकी क्या गिवन है? लाइन सेगमेंट गिवन है। Length of line segment, solution में सबसे पहले हम लिखेंगे लेंथ ऑफ लाइन सेगमेंट कितनी है students? 30 centimetre. Okay, first line clear. Now second line में क्या लिखेंगे? गिवन रेशो, रेशो कितना गिवन है बच्चों? Two is to three. Okay, यहाँ तक क्लियर है। अब मेथड देखो कैसे हम करेंगे इसको। सम ऑफ रेशो टर्म्स, ये जो रेशो की टर्म्स गिवन है ना बच्चों, टू और थ्री, इनको आपने क्या करना है, ऐड करना है। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, बहुत सारे सम्स में हम यूज़ करेंगे इसको। ओके, इनका क्या कर दिया आपने, सम कर दिया, कितना आ गया, फाइव। अब length of first part, first part की लेंथ कैसे आप निकालेंगे वो मैं बताती हूँ क्या मेथड होता है। Length of first part, line segment के पहले टुकड़े की लेंथ कितनी होगी। देखिए उसका जो फर्स्ट वाला जो रेशो है स्टूडेंट्स क्या है, फर्स्ट वाली रेशो टर्म क्या है, टू। फर्स्ट पार्ट के लिए two divided by sum of ratio terms कितना है, फाइव। टोटल लेंथ कितनी है, थर्टी। क्या किया मैंने, फर्स्ट पार्ट के लिए टू ऊपर रहेगा, फर्स्ट जो रेशो टर्म है सम ऑफ रेशो टर्म्स नीचे रहेगा, मल्टीप्लाई बाई जो टोटल लेंथ है। अब हमने इसको कैंसिल करना है, ये फाइव डेनोमिनेटर में है, थर्टी न्यूमरेटर में है, फाइव के टेबल में थर्टी आता है, फाइव वन जा फाइव सिक्स जा, इट मीन्स क्या आ गया, टू और सिक्स है ऊपर, two multiply by six, it means twelve centimetre. जो फर्स्ट पीस है ना उसका, उसकी लेंथ कितनी है बच्चों, ट्वेल्व सेंटीमीटर्स। बिल्कुल सेम वे में हमने सेकंड पार्ट की लेंथ करनी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। Length of second part is equal to, second part के लिए थ्री, थ्री लेंगे आप, सेकंड जो रेशो टर्म है, divided by five multiply by five means ये जो सम ऑफ रेशो टर्म्स था, टोटल लेंथ कितनी है थर्टी, फिर से वही कैंसिलेशन, फाइव वन जा फाइव सिक्स जा। अब की बार थ्री और सिक्स मल्टीप्लाई होने के बाद कितना आ जाएगा, एटीन सेंटीमीटर। फर्स्ट पार्ट की लेंथ ट्वेल्व सेंटीमीटर है, सेकंड की एटीन। आप इनको ऐड करके अगर देखेंगे ना स्टूडेंट्स तो आपका थर्टी ही आने वाला है। इट मीन्स दो टुकड़े किया आपने, दोनों की लेंथ ऐड करके भी कितना आ रहा है थर्टी। इट मीन्स हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है। Okay students, I hope clear हो गया होगा आपको। Okay, now next sum is sum number eight. Divide rupees four eighty between Vasu and Shobhit in the ratio of three is to seven. देखिए स्टूडेंट्स, ये यहाँ ये भी डिवाइड वाला सम है। इट मीन्स कुछ रुपए हैं यहाँ पर, उनको दो फ्रेंड्स में डिवाइड किया गया है। रेशो क्या लिया है, थ्री इज टू सेवन। बिल्कुल सेवन्थ सम की तरह ही करना है ये भी हमें। देखिए कैसे करेंगे, यहाँ पर रुपीज़ को डिवाइड किया गया है, वहाँ पर लाइन सेगमेंट के पार्ट किए गए थे, लाइन सेगमेंट को डिवाइड किया गया था किसी रेशो में। तो देखिए बिल्कुल सेम प्रोसीजर हमने फॉलो करना है। पहले गिवन लिखेंगे, टोटल मनी कितने हैं स्टूडेंट्स, रुपीज़ फोर हंड्रेड एटी। टू बॉयज़ हैं हमारे पास, उनमें डिवाइड करना है, रेशो कितना गिवन है, three is to seven. Given ratio कितना है बच्चों, three is to seven. Okay, अब नेक्स्ट लाइन में हम लिखेंगे सम ऑफ रेशो टर्म्स, जैसे हमने सेवेंथ पार्ट में किया है, sum of ratio terms three plus seven is equal to ten. Clear हुआ यहाँ तक। अब किसका शेयर निकालना है, किसका हिस्सा निकालना है, वासु का और शोभित का। तो आप लिखेंगे स्टूडेंट्स Vasu's share, Vasu का शेयर, वासु का हिस्सा कितना होगा? फर्स्ट पे वासु लेना है स्टूडेंट्स आपने, सेकंड पे शोभित लेना है, क्योंकि ये रेस्पेक्टिवली गिवन है। फर्स्ट वासु के लिए है, दूसरा है शोभित के लिए। वासु का जब आप निकालेंगे तो थ्री लेकर चलेंगे यहाँ पर, divided by total sum of ratio terms multiply by जितने रुपए हैं, इट मीन्स 480। अब क्या करना है, कैंसिलेशन करनी है। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा बच्चों, रुपीज़ में आंसर आएगा क्योंकि रुपीज़ को डिवाइड कर रहे हैं। थ्री एट जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़, इतने रुपए तो आए वासु के हिस्से में। दूसरा जो लड़का है वो है शोभित। शोभित का शेयर कितना हो जाएगा, एपोस्ट्रोफ एस यूज़ कर रही हूँ, शोभित शेयर। ओके स्टूडेंट्स, ये कितना हो जाएगा देखिए, अब आपको समझ आ गया होगा बिल्कुल अच्छे से। मैं यहाँ पर सेवन लेकर चलने वाली हूँ और अपॉन में, अपॉन में आपको पता लग गया होगा क्या लूँगी, sum of ratio terms, it means ten multiply by total money कितना है। अगेन कैंसिलेशन होगी ज़ीरो से ज़ीरो। जब हम इसको फोर्टी एट को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़, तो आंसर कितना आ जाएगा स्टूडेंट्स आपका three hundred thirty six. It means Vasu के पास कितने रुपए जाएंगे, वन हंड्रेड फोर्टी फोर, और शोभित को कितने मिलेंगे थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स। अगर आप इन दोनों को ऐड करेंगे ना स्टूडेंट्स तो ये फोर हंड्रेड एटी ही आएगा। इट मीन्स हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ओके स्टूडेंट्स, तो बहुत ईजी सम थे, बहुत इंटरेस्टिंग थे, आपने इनको कंप्लीट कर लेना है अच्छे से और रिवाइज भी कर लेना है। ये जो सेवन्थ और एट्थ सम है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं students. Okay, so complete your work. Thank you.